अजा एकादशी भगवान विष्णु जी और धन की देवी मां लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से 20 मार्च आमलकी एकादशी के दिन बना दिव्य दुर्लभ महान शुभ संयोग, गुरु पोस्ट अमृत योग, धन लक्ष्मी हासिल योग, भाग्यवान योग और राज योग में 12 राशियों में से चार राशि वाले होंगे करोड़पति मालामाल। यह चार राशि इस दिन यानी 20 मार्च आमलकी एकादशी के दिन करोड़पति बनने वाले हैं, धन से मालामाल बनने वाले हैं। इन चार राशि वालों की इस दिन लॉटरी लगने वाली है 20 मार्च आमलकी एकादशी के दिन। जी हाँ दोस्तों, कौन कौन सी बात खुश नसीब और भाग्यशाली राशियां हैं जिनके समस्त दुख दर्द संकट कष्ट स्वयं भगवान विष्णु जी महालक्ष्मी 20 मार्च आमलकी एकादशी के दिन दूर करने वाली है और इन चार वालों के जीवन में अपार धन सुख संपत्ति की हासिल होने वाली है। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताएंगे जो कि अब करोड़पति बनेंगी, मालामाल बनेंगी। आज की वीडियो का बहुत ही महत्व है। यह चार राशि वाले वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें, बिल्कुल भी इस वीडियो को मिस न करें। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले भगवान विष्णु जी और महालक्ष्मी के सच्चे और अच्छे भक्त इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में शुभ हाथों से जाए श्री हरि विष्णु जाई माँ जरूर लिख दें, जिससे भगवान श्री हरि विष्णु जी और महालक्ष्मी जी समस्त मनोकामनाएं आपकी पूर्ण करें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करें, जिससे और लोग भी इस वीडियो के माध्यम से सही जानकारी हासिल कर सके। दोस्तों आपको बता दें, फरवरी के महीने में पड़ने वाली 20 मार्च आमलकी एकादशी कहते हैं। आमलकी एकादशी फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को मनाई जाती है कि अनुसार इस बार यह एकादशी का पवित्र पत्र पावन पर्व 20 मार्च के दिन बुधवार को पड़ रहा है। इस दिन को पूरे विधि विधान से भगवान विष्णु जी की उपासना की जाए जाएगी। श्री हरि को प्रसन्न करने के लिए यह दिन बहुत ही ही खास और महत्वपूर्ण समझा जाता है और मान्यताओं के अनुसार 20 फरवरी आमलकी एकादशी का व्रत रखने से संतान सुख का वरदान मिलता है। दोस्तों आपको बता दें, यह दिन मंगलवार का दिन है। आप भगवान हनुमान जी का भी स्मरण जरूर करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता इस दिन सुबह जल्दी उठे, उदय से पूर्व उठें और स्नान आदि से निवृत्त होकर आप अपने घर के मंदिर की सफाई करें और भगवान श्री हरि विष्णु जी को जल अभिषेक करें और एक लोटा जल भगवान सूर्य देव को जरूर इस दिन दें और भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप करें।
और आपको बता दें, प्रभु का पंचामृत सहित गंगा जल से अभिषेक करें। भगवान श्री हरि विष्णु जी का भगवान श्री विष्णु जी को पीला चंदन और पीले पुष्प अर्पित करें। घर के मंदिर में घी का दीपक जरूर संभव हो सके तो व्रत रखें और व्रत लेने का संकल्प करें। आमलकी एकादशी की व्रत कथा का पाठ करें या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। पूरी श्रद्धा के साथ भगवान श्री हरि विष्णु जी और महालक्ष्मी की आरती करें और प्रभु को तुलसी सहित भोग लगाएं और अपनी अंत में क्षमा प्रार्थना करें और समस्त पूर्ण हो जीवन से समस्त दुखों का अंत हो। इस तरह भगवान विष्णु जी महालक्ष्मी से प्रार्थना करें। और दोस्तों, इस दिन आपको पीपल के वृक्ष के नीचे एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है, वो भी आटे का बना हुआ चौमुखी दीपक पीपल के पेड़ के नीचे, और उस दीपक में बात ही आपको लाल वाली लगानी है, कलावे की जो बात होती है। और सबसे पहले तो आठ का चौमुखी दीपक बनाएं, सरसों का तेल उसमें डालें और आर्थिक दीपक जो बनाएं उसमें कलावे की बाती लगाएं लाल वाली, और दीपक को पीपल के पेड़ के नीचे, और फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। कम से कम 21 बार आपको दीपक को पेड़ की जड़ के समक्ष रखकर पीपल के पेड़ की ओर दीपक की 21 बार परिक्रमा करें और 21 बार मंत्र बोलें ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, उसी समय से आपका अच्छा समय शुरू हो जाएगा। कोई भी वरदान मांग लेना वह जरूर हो जाएगा। इतनी दुर्लभ संयोग में है जो 20 मार्च आमलकी एकादशी के दिन इस उपाय को जरूर करें। आपके जीवन में सब मंगल ही मंगल होगा। दोस्तों, बात करते हैं उन चार खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि भगवान विष्णु जी और महालक्ष्मी के आशीर्वाद से आमलकी एकादशी के दिन बन रहे दिव्य और लाभ महान शुभ संयोग, गुरु पुष्पा अमृत योग, भाग्यवान योग, धन लक्ष्मी हासिल योग और राजयोग में करोड़पति बनने हैं, मालामाल बनने वाली है। स्वयं विधाता भी अब नहीं रोक सकते इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से आमलकी एकादशी के दिन। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन कौन सी वह खुश नसीब और भाग्यशाली राशियां हैं। दोस्तों, आजकल की दुनिया में मनुष्य के लिए पैसा बहुत ही जरूरी चीज हो गई है, तो उसमें धन आवश्यक जरूर पड़ती है। बिना धन की कोई भी कार्य संपन्न हो नहीं पाता। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी न हो, वह अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है, जिसके लिए वह दिन रात खड़ी मेहनत भी करता है, जिससे वह बहुत सारा धन अर्जित कर सके। परंतु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनुष्य को सफलता हासिल नहीं हो पाती और वह सोच में पड़ जाता है कि इतनी मेहनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल नहीं यहाँ दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता मेहनत करने के मर्म साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए, क्योंकि यदि किस्मत साथ न दे तो मनुष्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती, और यदि किस्मत साथ दे तो मनुष्य अपनी कम मेहनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता हासिल कर सकता है। उसको सभी सुख वैभव की वस्तु हासिल हो जाती है। हिंदू धर्म में ग्रह नक्षत्रों और राशियों को बहुत ज्यादा महत्व है। यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है। कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ साथ व्यक्ति को उसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत भगवान श्री विष्णु और महालक्ष्मी के आशीर्वाद से चमकने वाली है और इन राशि वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से बात करें तो पहली राशि की तो पहली राशि है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दें कि इस समय शुभ महासंयोग से से महालक्ष्मी और भगवान की कृपा से आपको अब लाभदायक स्थितियां देखने को मिल सकती। आपके लिए इस समय में आप लाभदायक स्थितियां बनी हुई है। आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं। आपको अपने भविष्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाई रखी है वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय ही आ गया है। उन पर अमल करें, सफलता आपके हाथ लगेगी। साथ ही साथ अब आपको कई बड़े फायदे देखने को मिलेंगे। व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे। जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उन्नति मिलेगी और अधिकारियों का पूरा सहयोग होगा। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान, मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। साथ ही साथ संतान हासिल के इच्छुक लोगों को संतान हासिल का सुख मिलेगा। माता पिता का आशीर्वाद आपको बड़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। जहां दोस्तों मेष राशि वालों लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह खुश नसीब और राशि है कन्या राशि। जी हाँ दोस्तों, कन्या राशि वालों के लिए भगवान विष्णु और महालक्ष्मी के आशीर्वाद से अब समय खुशियों की सौगात लेकर आया है। जी हाँ दोस्तों, और यह आपके लिए बहुत ही लाभदायक समय सिद्ध होगा। जी हाँ दो तो परिवार में सुख शांति आएगी। आपके रुके हुए समस्त कार्य अब समय पर पूरे हो जाएंगे। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा। संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा।
भगवान और मां लक्ष्य लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी, जिसकी से आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में सुख शांति का वातावरण रहेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापारी हैं को व्यापार में अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी हासिल हो सकती है। भगवान विष्णु और लक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशि वालों बहुत ही दायक रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अब बात करें अगली खुश नसीब और भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है मीन राशि। जी हाँ दोस्तों, मीन राशि वालों पर भगवान विष्णु और महालक्ष्मी अत्यंत मेहरबान है। जी हाँ दोस्तों, अत्यधिक कृपा आपके ऊपर बन रही है। मीन राशि वालों भगवान श्री हरि विष्णु और महालक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कार्य आप शुरू करेंगे या कोई नया बिजनेस शुरू करेंगे तो आपको उसमें जरूर ही बड़ी सफलता हासिल होगी। साथ ही आप सामाजिक रूप से अपनी अलग पहचान में कामयाब होंगे। साथ ही साथ छात्रों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति के योग्य बन रहे हैं। परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। जी हाँ दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा। मीन राशि वालों, अब आपको वे सभी खुशियां हासिल होंगी जिनके आप हकदार हैं। भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की कृपा से आपको अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी हासिल होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप करें अगली खुश नसीब और भाग्यशाली रहा की तो वह राशि है कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुभ महासंयोग का निर्माण हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस राशि के लोग को कार्य और विचारों में एकाग्रता और शांति बनी रहेगी। आप लगातार साफ उल्टा के नए नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए अपनी अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे। आप अपने में जो भी लगे हुए हैं वे कार्य सफल होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें आपको धन लाभ हासिल के भी योग बन रहे हैं। व्यवसाय में भारी धन लाभ आपको हासिल होगा। आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, जिससे आपके घर परिवार में खुशियां बनी रहे। जी हाँ दोस्तों, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से कुंभ राशि वालों समय आपके लिए बेहद अनुकूल है। इस समय का भरपूर लाभ उठाए। जी हाँ दोस्तों, भगवान और महालक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी और घर परिवार में खुशियां आएंगी। जी हाँ दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और bhagyashali rashiya की तो वह राशि है तुला राशि। जी हाँ दोस्तों, तुला राशि वाले लोगों को बता दें कि आपके ऊपर भगवान विष्णु और महालक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बन रही है, जिसकी वजह से आपको अत्यंत भारी धन लाभ हासिल होने की संभावना है।
साथ ही साथ इस राशि के लोगों व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद में तरक्की मिलेगी और साथ ही साथ वेतन वृद्धि के भी योग हैं। जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको इसमें सफलता जरूर ही हासिल होगी। जी हाँ दोस्तों, इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग संतान हासिल की इच्छा रखते हैं उनको संतान हासिल का भी सुख जरूर ही हासिल होने वाला है। साथ ही साथ आपका प्रेम जीवन, दान जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुश में और आनंदपूर्वक रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान विष्णु और महालक्ष्मी के आशीर्वाद से तुला राशि वालों समय पूर्णता आपके के पक्ष में है। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वह कार्य आपका जरूर ही सफल होगा। इस समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से आप न जाने दें। जी हाँ दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि तो वह वृषभ राशि। जी हाँ दोस्तों, वृषभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके लिए बहुत ही अच्छा समय लेकर आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। जी जी हाँ दोस्तों, आपको इस समय नए अवसर की तलाश तो वह भी अवसर हासिल होगा, जिसकी वजह से आपके जो भी कार्य है वह सफल होते चले जाएंगे। आय के साधन होंगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी आपकी जरूर ही सफल होगी।